दो एकड़ एरिया लाव लगाल रहे किंतु सब मोटामोटी पचास हजार तक मोर खर्चा रहे।
क्षेत्र में हाथियों का मूवमेंट बहुत ज़्यादा है और ख़ास करके Tamar रेंज पे अलग अलग जगहों पे क्षति भी हो रहा है। तो सरकार के तरफ से जो मुआवजा प्रावधान किया गया है, तो इसके लिए जो किसान है वो चिंतित रहते हैं कि किस तरह से हम मुआवजा आवेदन भरें और क्या प्रक्रिया होगी, क्या डॉक्यूमेंट्स हमें लगेंगे ताकि हमारा जो मुआवजा है वो सही रूप से हमें मिल पाए। तो इस विषय में मैं चाहूँगा सर कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि किस तरह से मुआवजा भरा जाता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स उसमें लगाया जाता है।
इसमें विभाग की तरफ से एक फॉर्मेट जारी किया गया है फॉर्म, उसके साथ आधार कार्ड का फोटोकॉपी, बैंक पासबुक का फोटोकॉपी, ज़मीन का रसीद, खतियान खतियान का उसका भी फोटोकॉपी, और रसीद के पीछे या फिर अलग पेज में आप लोग वंशावली बना सकते हैं।
सर, और एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम अभी चल रहा है कि यहाँ पे बहुत से ऐसे किसान हैं जो अपने खेत पे नहीं किसी दूसरे ज़मींदार के खेत पे वो खेती कर रहे हैं, यानी साझे के तौर पे वो खेती करते हैं, जिनके पास ना ही कोई कागज़ है ना ही कोई खतियान है। तो ऐसे किसान किस तरह से अपना मुआवजा भर सकते
वे ऐसे किसान ज़मींदार से लिखवा सकते हैं या फिर जा।
हैं? जंगल आप देख सकते हैं, ये पहाड़, इसी का नाम Barenda पहाड़ है और यहीं से हाथियों का झुंड उतर के इसी रास्ते से वो यहाँ पे पहुँचे थे और यहाँ के जो खेत है वहाँ पे वो प्रवेश करते हैं। और रात एक दो बजे ये हाथी यहाँ पे पहुँचे थे, जिस कारण से ग्रामीण भी नहीं जान पाए और बारिश भी एक मुख्य कारण थी जिसके कारण भी लोगों को हाथियों का पता नहीं चला और वो आराम से खेतों पे अपना पेट भर। आज के वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दिखाऊंगा कि किस तरह से हाथी आए थे, कहां से आए थे और किस रूट से आए थे और क्या-क्या क्षति किया है, आप किस तरह से अपना आवेदन भर सकते हैं, इन सभी बातों को आज मैं इस वीडियो पे बताने वाला हूं। ये जो जगह अभी आप देख रहे हैं ये Barenda पहाड़ के नीचे में हो रहे प्लांटेशन पे ट्रेंच का कटिंग है और यहीं से हाथी पार किए हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे पूरे निशान यहाँ पे मौजूद हैं और यहाँ देख सकते हैं चारों तरफ ये ट्रेंच खोदा गया है और इस साइड पे प्लांटेशन हो रहा है। तो इसी ट्रेंच को पार करते हुए हाथी इस साइड पे गांव के तरफ आगे, यहीं से जो झुंड था वो अपने बच्चों के साथ में पार किया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं चारों तरफ निशान है और यहाँ से एक बात आप समझ सकते हैं कि आप लाख कोशिश कर लें पर हाथी का रास्ता आप नहीं रोक सकते हैं। उसे जहाँ भी पार होने का होगा वो वहीं पे पार हो जाएगा। Barenda पहाड़ से उतरने के बाद सबसे पहले हाथियों का झुंड इन खेतों में प्रवेश किया था। तो चलिए मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूं कि इन खेतों का हालत अब क्या हो चुका है।
ये ट्रेंच बनाया गया था केटल जो भी रहता है, बकरी बैल वो सबको रोकने के लिए, ताकि प्लांटेशन पे ना घुसे। और कुछ हद तक हाथी भी इससे रुकते हैं, लेकिन देख सकते हैं हाथी अपना रास्ता खुद बनाते हैं। यहाँ पे देखिए इस साइड पे ये चारों तरफ यहीं पे हाथी उतरे हैं, यहाँ पे पूरा निशान मौजूद है। आज हम पहुँचे हैं Tamar रेंज के दुलमी गांव पे। ये दुलमी बोंगादार नामक जो गांव है ये Tamar रेंज के Barenda पहाड़ के नज़दीक में मौजूद है। और यहाँ पे आज रात को आठ नौ हाथियों का जो झुंड Barenda पहाड़ पे रुका था, वो हाथियों का झुंड यहाँ पे आया था और यहाँ पे काफ़ी सारे फसलों को क्षति पहुँचाया है। तो आज हम लोग आए हुए हैं, यहाँ पे एक किसान है जिनका बहुत सारा खेतों पे आज हाथियों ने अपना फसल को नष्ट कर दिया है, तो उसी को देखने के लिए यहाँ पे अभी जो जगह आप देख रहे हैं यहीं वो लौकी का सब्जी खेत है और यहीं पे हाथी पहुँचे थे।
के आए।
और यहाँ से देखिए किस तरह से हाथी एक पूरे खेत को नष्ट कर चुका है। चलिए मैं आपको कैमरा टर्न करके दिखाता हूँ।
हूँ।
भी यहाँ पे फसल लगे हुए थे उसे पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है और काफ़ी देर तक हाथी यहाँ पे रुकने के कारण में ये जो खेत है वो पूरा ख़त्म हो चुका है। यहाँ के किसान से हम आगे पूछेंगे कि यहाँ पे कितने फसल लगाए गए थे और कितना का क्षति यहाँ पे तकरीबन हुआ होगा। आप खेत के चारों तरफ का नज़ारा देख सकते हैं, खेत पूरा बर्बाद हो चुका है। यहाँ पे लौकी का फसल किया गया था और अभी के समय में ये जो हाथी है वो लौकी पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और लौकी के फसल पे वो ज़्यादा रुक रहे हैं, रो-, लौकी का फसल को खाना पसंद कर रहे हैं। तो ये एक स्वभाव यहाँ पे देखने मिला है। आज के वीडियो में मैं आपको फॉर्म भरने की जो जानकारी है वो भी बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और देख सकते हैं यहीं पे सबसे पहले हाथियों का झुंड पहुंचा। पहुंचने के बाद यहाँ पे कुछ देर तक रुके, यहाँ पे खाए और उसके बाद यहीं से जो हाथियों का झुंड है वो आगे बढ़ा है। चारों तरफ आप निशान देख सकते हैं, यहीं, यहीं से आगे बढ़ के आगे में जो लौकी का फसल था वो वहाँ के खेतों पे चला गया था। अभी हम पहुँचे हैं दुलमी के किसान के पास जिनका आज ये क्षति हुआ है। क्षति तो आप देख ही रहे हैं, काफ़ी बड़े एरिया पे ये लौकी का फसल किए थे और रात को हाथियों ने यहाँ पे आके जो तांडव मचाया है, तो इन्हीं से पूछते हैं और इसके बारे में कुछ जानकारी भी लेते हैं। ये जो घटना हुई ये कब की है और किस तरह से ये घटना हुई?
इटा मोर माने राइते माने मैं जानलो नी আর যখন হাতি খেদইয়া যখন কহি দেলা हमर একটা छुआके সেইখানে ও যা এখন মোকে যখন কহি দেলাক তখন মই একাই বড় লাইট লেখুন আলো तो हिया देखो ना कि जे एकदम साफ कर देला मोर गोड़ाटाके। ताও माने एकाई माने आज इतना टा हाथी के मैं खेदी आर माने बहुत दूर लेगी रखली और ताकर बादे गायक लोग जानला।
यहाँ पे आप कितने जगह पे आपने ये खेती किया था, एरिया कितना होगा यहाँ पे?
दो एकड़ एरिया लाव लगाल रहे किंतु सबके शेष कर दिला।
कितना पैकेट लाव यहाँ पे आप लगाए थे लोग?
पचास पैकेट।
और उसके मान लीजिए कि अगर हम उसका बाजार रेट अगर देखने जाते हैं तो यहाँ से आप कितना आमदनी कर सकते थे?
तीस तीस बत्तीस।
तीस बत्तीस हज़ार पर डे की पूरा चाष में?
हाँ। ना तीस बत्तीस टका माने चले गया लाव एक कार्टून माने दस कुंटल बारह कुंटल एक दिन छाड़ा माने काटे हलो।
अच्छा अच्छा अच्छा। और यहाँ फसल उगाने के लिए आपने अभी तक कितना खर्चा यहाँ पे किया
এটা মোটামুটি পচাশ হাজার তক মোর খরচা রহে।
और कितना महीना इसमें लगा अभी तक? जो अभी तो आपका फसल बड़ा भी हो चुका था, तो यहाँ कितना महीना तक आप लोगों ने यहाँ पे मेहनत किया है?
आज मोटामोटी तीन मास ले मेहनत माने करल गेले रहे, किंतु ई गोड़ाटा जाको रखे ताके मैं माने पैसा देखुन माने करे हलो बछरी ओके पैसा दे हले।
अच्छा, मतलब ये जो ज़मीन आपका यहाँ पे जो खेती कर रहे हैं, ये ज़मीन आपका नहीं है, आपने किसी से लीज पे लिया हुआ है।
और हाँ मैं माने लोग के खेती माने लेले हूँ, लोग के जायगा लेले हूँ पैसा देखुन, और मैं हटाई चाष बाड़ी करो, सालाना पैसा दें और मैं चाष करो।
तो तो अभी जो इतना क्षति हो गया तो इसके विषय में आप क्या कहना चाहेंगे? विभाग के तरफ से क्या पहल होनी चाहिए, सरकार के तरफ से क्या पहल होनी चाहिए, इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
जे এটা मोके किछु सरकार माने देव ई बहनटा पूरा तो दे नहीं पाता, जितनाटा मोर लावे হয় तला उतना तो दे नहीं पारे तला, किंतु माने किछुटा हलो जसन देव।
हमारे साथ में अभी Tamar रेंज के प्रभार वनपाल श्री श्री दिलीप मुंडा जी हैं और आज हम इनसे जानेंगे कि किस तरह से मुआवजा आवेदन आप भर सकते हैं, क्या प्रक्रिया रहता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स उसमें लगाया जाना चाहिए, ये सभी बात आज हम जानेंगे। तो सर सबसे पहले आपको जोहार।
हाँ जोहार।
आ, अभी क्षेत्र में हाथियों का मूवमेंट बहुत ज़्यादा है और ख़ास करके Tamar रेंज पे अलग अलग जगहों पे क्षति भी हो रहा है। तो सरकार के तरफ से जो मुआवजा प्रावधान किया गया है तो इसके लिए जो किसान है वो चिंतित रहते हैं कि किस तरह से हम मुआवजा आवेदन भरें और क्या प्रक्रिया होगी, क्या डॉक्यूमेंट्स हमें लगेंगे ताकि हमारा जो मुआवजा है वो सही रूप से हमें मिल पाए। तो इस विषय में मैं चाहूँगा सर कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि किस तरह से मुआवजा भरा जाता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स उसमें लगाया जाता है।
यस। इसमें विभाग की तरफ से एक फॉर्मेट जारी किया गया है फॉर्म, उसके साथ आधार कार्ड का फोटोकॉपी, बैंक पासबुक का फोटोकॉपी, ज़मीन का रसीद, खतियान खतियान का उसका भी फोटोकॉपी, और रसीद के पीछे या फिर अलग पेज में आप लोग वंशावली बना सकते हैं। अभी नया डी एफ ओ सर आए हैं तो उन्हीं का ऑर्डर है कि वंशावली के साथ ही अटैच करें।
सर और एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम अभी चल रहा है कि यहाँ पे बहुत से ऐसे किसान हैं जो अपने खेत पे नहीं किसी दूसरे ज़मींदार के खेत पे वो खेती कर रहे हैं, यानी साझे के तौर पे वो खेती करते हैं, जिनके पास ना ही कोई कागज़ है ना ही कोई खतियान है। तो ऐसे किसान किस तरह से अपना मुआवजा भर सकते हैं?
वे ऐसे किसान जमींदार से लिखवा सकते हैं या फिर मुखिया से।
खेतों का जायज़ा लेने के बाद में हम पहुंच चुके हैं गांव पे और यहां पे वनपाल श्री दिलीप मुंडा जी लोगों के साथ में बैठक कर रहे हैं ताकि किस तरह से आवेदन भरा जाता है उसकी पूरी जानकारी लोगों को दिया जा सके और जो पीड़ित किसान है वो मुआवजा भरने की सारी प्रक्रिया से अवगत हो रहे हैं। जो भी जानकारी थी वो मैंने आपको वीडियो में बता दिया, किस तरह से आवेदन भरना चाहिए ये भी मैंने आपको वीडियो पे दिखा दिया। अगर आप भी इसी तरह के videos देखना पसंद करते हैं, आप भी अगर हाथी से पीड़ित क्षेत्रों में रहते हैं तो इस Hathi Mitra channel को subscribe जरूर करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर।